Hello, good morning friends, welcome back to the channel. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो अभी सुबह दस बजे का टाइम हुआ है और आज बहुत सारा काम, बहुत सारा नहीं, आज बस फिनिशिंग देना है काम को मुझे। तो जो गेहूं हो गए हैं तो उसको ऑयलिंग करना है और वेफर्स भी बस आज लास्ट टाइम सुखा कर भर देनी है और आटा चक्की भी निकालनी है क्योंकि बिल्कुल भी आटा नहीं है और नए वाले ही गेहूँ पीसूँगी क्योंकि गेहूँ भी बिल्कुल भी नहीं है। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारा काम। तो सबसे पहले ड्रम को धूप में सुखा देते हैं। वैसे मैं गेहूं प्लास्टिक के अंदर ही रखती हूं तो ड्रम इतना गंदा नहीं होता है, लेकिन एक बार धूप देना ज़रूरी है ताकि एकदम अच्छे से जो भी मॉइस्चर हो वो ख़त्म हो जाए। तो बस उसको धूप में रख दिया है और साबूदाना की और आलू की चिप्स को भी मैंने सुखा दिया है। बस आज फाइनली मुझे उसको भर देना है। और फिर आटा चक्की निकाल ली है। आटा चक्की को मीन्स के गेहूँ पीसने से पहले भी थोड़ी क्लीन करनी पड़ती है, तो बस हॉल में वो क्लीन कर दिया है। अब फटाफट से इसको चालू कर देते हैं। तो आटा चक्की में दो तीन महीने में एक बार ही निकाल लेती हूँ और सारी चीज़ें पीस लेती हूँ, जैसे कि गेहूं का बारीक वाला आटा, मोटा वाला आटा, ढोकले का आटा, चने की दाल, वो सब एक साथ पीस लेती हूँ। तो बस यहाँ सबसे पहले गेहूं डाल दिए हैं क्योंकि आटा बिल्कुल भी नहीं है, आटा पीसेगा उसके बाद रोटी बनेगी। तो बस यहाँ घंटी को चालू कर दिया है। फिर चलते हैं खाना बनाने के लिए। तो आजकल खाना मेरा और हस्बैंड का अलग-अलग बन रहा है, मीन्स कि मेरा थोड़ा डाइट वाला खाना बन रहा है तो खाना भी थोड़ा ज़्यादा ही बन रहा है, मीन्स कि वैरायटी ज़्यादा रहती है। तो आज मैं मेरे लिए बनाऊंगी कढ़ी और pulav और हस्बैंड के लिए रहेगा रोटी सब्जी और आमरस। तो यहाँ हस्बैंड के लिए पहले मैंने आलू बैंगन की सब्जी छोंक दी है और मैंने मेरे लिए pulav के लिए राइस भिगो दिए हैं। तो राइस मैंने सिंपल ही भिगोए हैं, बासमती नहीं भिगोए हैं क्योंकि डाइटिंग कर रही हूँ तो जितना हो सके उतना सिंपल और ज़्यादा वेजिटेबल वाला हेल्दी खाना खाना है। तो यहाँ बस हस्बैंड के लिए फटाफट से सब्जी कढ़ाई में ही छोंकी है क्योंकि बहुत कम है सब्जी। तो बस और कढ़ाई में सब्जी बहुत अच्छी बनती है, सिर्फ ऑयल में ही बनती है। तो, तो यहाँ मैंने आलू और बैंगन को छोंक दिया है, फिर इसको ढककर ऊपर पानी डालकर सब्जी बनाएंगे, बहुत अच्छी बनती है, ट्राई करना। और फिर यहाँ बनाऊंगी कढ़ी। तो कढ़ी के लिए मैंने यहाँ छाछ ले ली है। तो मैं गुजराती कढ़ी बनाऊंगी। तो गुजराती कढ़ी है ना बहुत मोटी नहीं होती है, पतली होती है। तो यहाँ मैंने एक चम्मच बेसन डाला है, फिर थोड़ा ज़रूरत पड़ेगी तो और डालूंगी, लेकिन मोटी कढ़ी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है क्योंकि पीनी होती है हमें कढ़ी। तो बस देखो ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए कढ़ी के लिए। अब इसमें हम डालेंगे मेथी दाना, और कड़ी पत्ता। तो मैं वाइट कढ़ी ही बना रही हूँ pulav के साथ, आप येलो भी बनानी हो तो बना सकते हो। तो फिर हल्दी पाउडर डालना है। फिर इसमें मैंने अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट, स्वाद अनुसार नमक और गुड़ डाला है। तो गुजराती कढ़ी थोड़ी स्वीट भी रहती है तो इसमें मैंने थोड़ा गुड़ डाला है। अब इसको हम उबालने के लिए रख देते हैं, तो ये आराम से ये उबलेगी। फिर यहाँ मैंने मेरे pulav के लिए वेजिटेबल कट कर दिए हैं। तो यहाँ मैंने मटर, बीट, कैप्सिकम, गाजर, प्याज, थोड़ा लहसुन डालूंगी। फिर थोड़े खड़े मसाले लिए हैं। तो चलो इसकी लगाते हैं छोंक। तो pulav को कुकर में ही बनाऊंगी, फटाफट दो सीटी में दो मिनट में बन जाएंगे। तो यहाँ सबसे पहले एक चम्मच ऑयल लेंगे। आपको घी पसंद है तो आप घी भी ले सकते हो। फिर ऑयल में डालना है जीरा और हींग। फिर इसके बाद खड़े मसाले हैं जो लौंग है, इलायची है, दालचीनी है और काली मिर्च है और तेज़पत्ता है। फिर इसके बाद लहसुन डाला है और फिर इसके बाद सब्जियां डाल दी है। बस थोड़ी देर इसको सोटे करेंगे और फिर इसके बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट डालेंगे और वापस अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हो तो स्किप कर सकते हो। सब्जियों को एक आध मिनट जितना सोटे करना है। फिर इसमें हम थोड़े ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। मीन्स कि यहाँ मैंने काजू और किशमिश डाले हैं और फिर चावल डाल देंगे। चावल डालकर भी एक मिनट जितना सोटे करना है, जिससे एक ऑयलिंग की कोटिंग हो जाएगी चावल में, तो हमारे चावल खिले खिले बनेंगे, एक दूसरे से स्टिक नहीं होंगे। फिर इसमें मैंने एक गिलास पानी डाला है। पानी आप अपने चावल के हिसाब से डालिएगा, लेकिन लिमिट में डालिएगा ताकि एकदम खिले खिले बने। फिर इसमें मैंने थोड़ा गरम मसाला डाला है और कुकर बंद कर दिया है। बस अभी एकदम मीडियम आंच पे दो सीटी लगाएंगे तो हमारे चावल रेडी हो जाएंगे। और हमारे यहाँ कढ़ी भी उबल गई है। तो मैंने एक चम्मच घी में जीरा डाला है, राई डाली है, हींग डालेंगे और थोड़े खड़े मसाले डालेंगे जैसे कि लौंग, काली मिर्च, दालचीनी और चक्रफूल। फिर मसाले अच्छे से पक जाए, इसके बाद हम तड़के को कढ़ी में डाल देंगे। आप इसमें सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स करेंगे तो देखो हमारी कढ़ी रेडी है। फिर ऊपर से हम हरी धनिया डालेंगे और सर्व करेंगे तो हमारी गुजराती कढ़ी रेडी है। देखो इसका लुक आप देख सकते हो। तो यहाँ मेरा खाना बन गया है, कढ़ी और pulav. अभी फटाफट से हस्बैंड के लिए आमरस बना रही हूँ और फिर आटा भी पिस गया है तो फटाफट से आटा गूंद के रोटी बना दूंगी। तो यहाँ देखो pulav ठंडे हो गए हैं और आप देख सकते हो एकदम खिले खिले बने हैं। तो कुकर में भी देखो कितने अच्छे pulav बने हैं। बस अभी इसमें हम हरी धनिया डालेंगे और सर्व करेंगे।
तो यहाँ pulav मैंने सबके लिए बनाया है, तो ज़्यादा बनाया है वरना इतना सारा pulav नहीं खाना है। और ज़्यादातर राइस खाना है, लेकिन वो भी लिमिट में खाना है। तो मैंने मेरी थाली यहाँ लगा दी है। और कुकुम्बर में भी ऊपर से नमक नहीं डालना है, सलाद रोज़ खाना है और उसमें काली मिर्च और नींबू का रस डालना है। तो खाना खाने के बाद वापस लग गई हूँ गेहूं की प्रिपरेशन में। तो यहाँ मैं कैस्ट्रॉल ऑयल को गर्म कर रही हूँ। मैं गेहूं में ऑयल लगा कर रखती हूँ। तो यहाँ एक लीटर की ऑयल की बोतल है, तो ऑयल को गर्म करेंगे। गर्म होने के बाद, ठंडा होने के बाद इसको गेहूं में अप्लाई करना है। तो यहाँ मैंने गेहूं के लिए ऑयल गर्म कर दिया है और अभी शाम के पाँच बजे का टाइम हुआ है। ड्रम ऊपर से लाई हूँ। अब हम गेहूं में ऑयलिंग करेंगे। तो सबसे पहले मैं जो ड्रम है गेहूं का, इसके चारों कोनों में लौंग रख दूंगी। लौंग एक पेस्टिसाइड का काम करता है और वो कीड़ों मकोड़ों को अंदर नहीं आने देता है। तो यहाँ चारों कॉर्नर में लौंग रखने के बाद अंदर रखूँगी प्लास्टिक और प्लास्टिक में गेहूं भरूंगी, जिससे हमारे गेहूं को बिल्कुल भी नमी नहीं लगेगी। तो बस यहाँ प्लास्टिक भी मैंने अंदर सेट कर दिया है। अब हम गेहूं में ऑयलिंग करेंगे। तो यहाँ मैंने एक बड़ा पतीला लिया है, इसमें थोड़े थोड़े गेहूँ लेकर ऑयल डालकर अच्छे से मिक्स करके स्टोर करेंगे। तो पूरे साल का अनाज तो हम भर लेते हैं, लेकिन फिर उसको संभाल के रखना भी एक बहुत बड़ा टास्क रहता है। तो यहाँ मैं एकदम जैविक तरीके से, यानी कि कोई भी पेस्टिसाइड्स का यूज़ नहीं कर रही हूँ इसको स्टोर करने में। काफ़ी लोग पाउडर देते हैं या फिर कोई गोली आती है झंडू की, वो भी रखते हैं, लेकिन यहाँ कुछ रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सिर्फ उसको नमी से बचा लोगे तो आपके गेहूँ कभी ख़राब नहीं होंगे। हाँ, अगर पहले से ही बिगड़े हुए हैं तो फिर उसको बिगड़ने से कोई रोक नहीं सकता है। इसीलिए अनाज स्टोर करने की एक पर्टिकुलर सीज़न रहती है, उसमें ही हमें पूरे साल का अनाज स्टोर कर लेना चाहिए। तो मैं यहाँ गेहूँ में कैस्ट्रॉल ऑयल यानी कि एरंडे का तेल अप्लाई कर रही हूँ। तो एरंडे का तेल हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहता है और वो गेहूं को पचने में भी हल्का बना देता है। तो यहाँ देखो सारे गेहूं में ऑयलिंग हो गया है। अब हम अच्छे से उसको पैक कर देंगे। तो जो भी आप पूरे साल का अनाज स्टोर करो वो एक बड़े जो ड्रम में रखो, वो ड्रम बार-बार आपको खोलना नहीं है। रेगुलर यूज़ के लिए आप छोटे बकेट में या फिर डब्बे में निकाल सकते हो, लेकिन जो मेन डिब्बा है या ड्रम है उसको आपको बार-बार नहीं खोलना है। तो यहाँ मैंने ऊपर लौंग रखे हैं, फिर अच्छे से प्लास्टिक को कवर किया है और फिर एक और प्लास्टिक रखा है और फिर अच्छे से ढक्कन को पैक कर दिया है और फिर इसके ऊपर मैं कवर रख दूंगी। और आपको ड्रम ऐसी जगह रखना है जहाँ भेज ना लगे, उसको बिल्कुल भी नमी ना लगे।
तो आप अनाज स्टोर करने में थोड़ी प्रिकॉशन रखोगे तो आपका अनाज कभी नहीं बिगड़ेगा। तो बस यहाँ मेरा गेहूं का काम कंप्लीट हो गया है और थोड़ी मन को भी तसल्ली मिल गई क्योंकि बारिश आने से पहले ये काम मुझे कंप्लीट करना था। बहुत गर्मी है तो बारिश कभी भी आ सकती है। फिर थोड़ा ग्रोसरी चली गई थी लौकी लाने के लिए, तो लौकी तो मिली नहीं तो लाई हूँ पालक। तो आज मैं बना रही हूँ डाइट स्पेशल पालक के muthiya. तो यहाँ मैंने पालक को बारीक काट कर भिगो दिया है ताकि जो भी मिट्टी हो वो निकल जाए। फिर यहाँ एक कढ़ाई में मैंने लिया है एक छोटी कटोरी बाजरे का आटा, इसको छान लेंगे। फिर इसमें एक सेम उतना ही एक कटोरी हम ज्वार का आटा लेंगे। फिर एक कटोरी मकाई का आटा लेना है, लेकिन मकाई का आटा मुझे ग्रोसरी में नहीं मिला, मेरे पास अवेलेबल नहीं है। और फिर आधी कटोरी लेना है चावल का आटा। इसकी जगह आप बॉईल चावल भी एक कटोरी डाल सकते हो। तो मैंने एक कटोरी बॉईल चावल डाला है, फिर बहुत सारी पालक डाली है। फिर यहाँ मैंने एक चम्मच लहसुन डाला है, एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट डाली है। फिर हल्दी पाउडर, हींग, स्वाद अनुसार नमक और दो चम्मच जितना जैगरी पाउडर डालेंगे क्योंकि muthiya थोड़े स्वीट रहेंगे तो अच्छे लगेंगे। फिर थोड़ी अजवाइन मसल कर डालेंगे और एक चम्मच ऑयल डालेंगे। फिर इसमें वन फोर्थ स्पून सोडा डालेंगे और एक कटोरी दही डालेंगे। तो आटा आज हम दही से ही गूंदने वाले हैं, तो ज़रूरत पड़ी तो दही और डालेंगे। अच्छे से सबको मिक्स करना है और आप पालक की साथ लौकी भी डाल सकते हो, गाजर भी आपको पसंद है तो वो भी कद्दूकस करके डाल सकते हो। अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हो आटा ना बहुत कड़क होना चाहिए और ना बहुत सॉफ्ट होना चाहिए। अगर आटा कड़क रहेगा तो muthiya कड़क बनेंगे। तो अब हम एक होल वाली डिश लेंगे, फिर इसको ऑयल से ग्रीस करेंगे और इसके ऊपर हम muthiya बनाकर रखेंगे। लंबे लंबे muthiya बनाएंगे। तो muthiya एक ट्रेडिशनल गुजराती डिश है और बहुत ही हेल्दी डिश है। आप इसको अगले दिन बनाकर रख सकते हो और दूसरे दिन आप इसको छोक के या फिर फ्राई करके भी खा सकते हो। तो यहाँ muthiya को स्टीम करने के लिए मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। जब पानी एकदम अच्छे से उबल जाएगा तब हम इसमें हमारे muthiya रखेंगे और 15 से 20 मिनट तक स्टीम करेंगे। तो 20 मिनट के बाद हमारे muthiya रेडी है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा होने के बाद कट करेंगे। तो अब ये बहुत गर्म है इसीलिए बहुत सॉफ्ट है, जैसे ही ठंडे होंगे थोड़े हार्ड कड़क हो जाएंगे। तो यहाँ थोड़ा मेरा टाइम हो गया है, मीन्स के थोड़ा लेट हो गया है, मुझे आठ साढ़े आठ तक खाना खा लेना है। तो अभी फटाफट से मैं उसको काट रही हूँ। बहुत गर्म है इसीलिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी है।
अब हम लगाएंगे इसका तड़का। तो इस muthiya को आप चाय, दही, चटनी, सॉस या फिर अकेले भी खा सकते हो। ये टेस्ट में खट्टे, मीठे और तीखे रहते हैं। तो यहाँ मैंने तड़के के लिए एक चम्मच ऑयल ले लिया है। वैसे इसमें ऑयल ज़्यादा चाहिए, लेकिन डाइट वाले हैं तो बहुत कम डालना है, इसलिए मैंने नॉन स्टिक वाली ही कढ़ाई ली है ताकि कम ऑयल की वजह से वो स्टिक ना हो। यहाँ ऑयल में मैंने राई, जीरा, हींग और उड़द की दाल डाली है। जब उड़द की दाल थोड़ी ब्राउन हो जाए फिर इसके बाद इसमें हम हींग, कड़ी पत्ता और सफ़ेद तिल डालेंगे और फिर इसमें muthiya डाल देंगे। फिर इसको अच्छे से हिलाएंगे। तो अगर आपको muthiya थोड़े क्रिस्पी पसंद है तो आप एकदम स्लो आंच पे उसको थोड़ी देर रखेंगे तो वो दोनों साइड से थोड़े क्रिस्पी हो जाएंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो लहसुन को स्किप कर सकते हो। और डाइट स्पेशल, अम, जो चीज़ें होती है उसको आप जितना स्पाइसी बनाना है उतना स्पाइसी बना सकते हो। बस हमें उसमें फैट वाली चीज़ें कम डालनी है, जैसे कि ऑयल है और स्वीट। तो यहाँ मेरा और हस्बैंड का डिनर रेडी है। बेटा अपने लिए बना रहा है ब्रेड पिज़्ज़ा। तो यहाँ ब्रेड में पिज़्ज़ा पास्ता वाला जो रेडीमेड सॉस आता है वो लगाया है। फिर ऊपर ऑनियन, टमाटर और कैप्सिकम रखा है और फिर इसके ऊपर चीज़ लगा देंगे और फिर ओवन में बेक कर लेंगे तो हो जाएगा। तो वो खुद कर लेता है, मुझे हेल्प कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो बस अभी प्रीहीट ओवन हो रहा है। जैसे ही ओवन प्रीहीट हो जाएगा हम इसमें सब, अ, ब्रेड को शिफ्ट कर देंगे और पाँच मिनट में बहुत अच्छा पिज़्ज़ा ब्रेड रेडी हो जाएगा। तो चलिए आ जाइए अब भी डिनर करने के लिए।